Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 24th of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 24 दिसंबर 2023 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम। वहां पे जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो फटाफट इंस्टाग्राम पर भी जाना होगा। वहाँ पे जाके फिर से लिखना होगा Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा, जहाँ पर ऑलरेडी 14,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है सुखना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना है, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2014 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which one of the following pairs of islands is separated from each other by the 10 degree channel? नीचे ऑप्शंस को अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हर एक ऑप्शन में दो दो आइलैंड्स का एक जोड़ा बनाकर दिया गया है। आपसे पूछा जाता है कि इसमें कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जहां पर ये जो दो आइलैंड्स हैं ये एक दूसरे से अलग होते हैं 10 डिग्री चैनल के माध्यम से। Option number A Andaman and Nicobar, option B Nicobar and Sumatra, option C Maldives and Lakshadweep, या option D Sumatra and Java. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जिससे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, specially GS paper number 3 defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से। आने वाले समय पर आप देख सकते हो इसके ऊपर बहुत सारे और भी आर्टिकल्स प्लस एडिटोरियल्स पब्लिश होने के 100% चांसेस हैं। क्या बात की जा रही है, कल दिन भर में आपने इस खबर को पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो अब ध्यान से सुनना होगा। सऊदी से भारत आ रहा एक ऑयल शिप, उस पर अचानक से ड्रोन अटैक हुआ। इंडियन नेवी के मुताबिक इस जहाज पर 20 भारतीय क्रू मेंबर्स सवार हैं, 20 इंडियन नेवी के मेंबर्स। और इस जहाज को बताया जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये इजरायली जहाज है जो सऊदी अरब से कर्नाटक के मैंगलुरु आ रहा था। ड्रोन अटैक में किसी को नुकसान नहीं पहुंचा दोस्तों, ये सबसे अच्छी चीज़ है।
लेकिन जहाज़ पर पूरी तरह से आग लग गई थी। हालांकि इस आग पर भी पूरी तरह से काबू पा लिया गया। सवाल यह है कि इस अटैक को किसने किया, इसके पीछे अभी कोई जानकारी हमारे पास में नहीं आई है। ऐसा भी कई सारे लोग कह रहे हैं कि हूती रेबल्स की साइड से अटैक किया गया है, दूसरी तरफ ईरान की साइड से अटैक किया गया है, लेकिन दोस्तों अभी तक प्रॉपर जानकारी नहीं आई है कि हाँ एग्जैक्टली किसने ये अटैक किया है, ना ही किसी ने क्लेम किया है। होता नहीं है कई बार ये लोग क्लेम कर लेते हैं भाई ये अटैक हमने किया है, ना ही यहाँ पर अभी तक किसी ने क्लेम किया है। अब ये जो जहाज़ आपको दिख रहा है इसका नाम है कैम्प प्लूटो। हुआ क्या, और मैं आपको बताऊं कि ये जो खबर है ये हमारे लिए इतनी अहम क्यों है। ये जहाज़ दोस्तों भारत के ज़्यादा करीब था। अगर आप देखोगे तो इंडिया का ये वाला जो पोर्शन है गुजरात वाला, वहाँ से लगभग 200 किलोमीटर की दूरी पर यह जहाज़ देखने को मिला और इसी वाले रीजन में जाकर अटैक हुआ। और मैं आपको बता दूं यहीं थोड़ी सी दूर और आओगे तो भारत का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन आ जाएगा, यानी वो वाला समुद्री टेरिटरी जो भारत के अंडर में आती है। यानी भारत के इतने करीब जहाज़ के ऊपर अटैक होना बिल्कुल इंडिया के जो डिफेंस एंड सिक्योरिटी है उसके लिए यहाँ पर एक खतरा, एक चिंता वाली बात हमको देखने को मिलती है। ठीक है, और वैसे आपने देखा होगा अभी थोड़े दिनों पहले भी जो इसराइल के जहाज़ हैं उनके ऊपर लगातार अटैक हो रहा है, रेड सी से गुजर रहे हैं तो जो हूती रेबल्स है वो उसके ऊपर अटैक कर रहे हैं। लेकिन इस जहाज़ के ऊपर किसने अटैक किया ये अभी तक किसी को पता नहीं है। हालांकि इसके पीछे का मेन रीज़न वही इसराइल और पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट है, ये तो हम सबको पता ही है, क्योंकि दोस्तों ये जहाज़ इजरायली जहाज़ है। ठीक है, तो इसके ऊपर अटैक हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर कहीं ना कहीं इसी पर्टिकुलर रीजन से हुआ है, है ना, क्योंकि आपको पता है लगातार यहाँ पे बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं वो इसराइल के खिलाफ हैं कि इसराइल लगातार पैलेस्टीन के ऊपर अटैक कर रहा है, ऐसा उनका कहना है। ठीक है, बहुत दिन हो चुके हैं, 70 से ज़्यादा दिन हो चुके हैं, अभी तक ये मामला संभला नहीं है। लगातार पैलेस्टीनियंस के ऊपर यहाँ पे अटैक किया जा रहा है, ये कंट्रीज़ यहाँ पर ये समझ रही हैं। तो इधर आप देख पाओगे चाहे हूती रिबल्स है वो पैलेस्टीनियन के काफ़ी बड़े सपोर्टर हैं। तो इस बेसिस पर भी हम देख सकते हैं कि ये जो अटैक हुआ है इसके पीछे का एक मेन फैक्टर क्या है कि ये जहाज़ इजरायली जहाज़ था, तो जो कि केमिकल्स वगैरह लेकर आ रहा होगा। इसको आना था कर्नाटक, कर्नाटका के कर्नाटका के बेंगलुरु में। ठीक है, अब हुआ क्या दोस्तों कि ये सारा का सारा जब पूरा सिनेरियो क्रिएट हुआ तो इंडिया ने इधर से अपना जो वॉरशिप है वो भेज दिया। अब वो जो वॉरशिप है वो क्या करेगा, वो इस वाले जहाज़ को सपोर्ट प्रोवाइड करवाएगा और सपोर्ट प्रोवाइड करवाकर इसको सुरक्षित इंडिया लेकर आएगा। ठीक है, अभी यहाँ पर ये रास्ते में ही है, लगभग बताया जा रहा है यानी कल के दिन 25 दिसंबर को ये मुंबई के पोर्ट तक पहुँच जाएंगे। ठीक है, तो ये भी इन्फॉर्मेशन हमारे पास में आई है। फिलहाल बड़ी चिंता यही है कि हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के पास में ही ये पूरा का पूरा हमला हुआ, क्योंकि हमले के वक्त जो जहाज़ है ये पोरबंदर तट से 217 नॉटिकल माइल यानी जिसको हम समुद्री मील बोलते हैं उतनी दूरी पर था।
यह इलाका भारत के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से बाहर पड़ता है। जानकारी मिलने के बाद नेवी ने शिप को ट्रैक किया, साथ ही उसको सपोर्ट करने के लिए वॉरशिप भेजा। ऑयल शिप जो है ये 11 समुद्री मील प्रति घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है और मालूम चलता है कि अगर इस रफ्तार से आगे बढ़ेगा तो 25 दिसंबर यानी कल के दिन ये मुंबई पहुंच पाएगा। तभी यहाँ पर इतनी उम्मीद लग रही है। अब बड़ी देर से हम लोगों ने exclusive economic zone, exclusive economic zone का यहाँ पर नाम लिया। क्या है आखिरकार ये? तो किसी भी देश का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है दोस्तों, वो आमतौर पर उसके समुद्र से लगभग 200 समुद्री मील तक फैला होता है। ठीक है, एक समुद्री मील में कितना होता है? 1.852 किलोमीटर। और 200 समुद्री मील को अगर इससे मल्टीप्लाई कर दें तो टोटल हो जाएगा 370.4 किलोमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हो किसी भी पर्टिकुलर कंट्री का जो भी यहाँ पर ये मैरीटाइम जोन है, जो भी यहाँ पे समुद्र का हिस्सा है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया का ये समुद्र का हिस्सा, तो भारत के तट से जो समुद्र का हिस्सा है 370 किलोमीटर तक का जो समुद्र का रीजन है दोस्तों, वो सब इंडिया का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। यहीं जस्ट थोड़ी सी बाहर ही दूरी पर ही क्या होता है, ये अटैक हमको देखने को मिलता है, जो कि कहीं ना कहीं हमारे लिए एक चिंता का विषय बन जाता है। ये बात यहाँ पर बताई जाती है, इसको हर जगह पर रिपोर्ट किया गया है, ये आप देख सकते होंगे। और ऐसे हमने सिमिलर अटैक्स पहले भी देखे नवंबर के महीने में। उस समय पर भी जो जहाज़ है वो इजरायली ओन कार्गो शिप था, उस पर माल्टा का फ्लैग लगा हुआ था। और अभी जो ये जो जहाज़ है इस पर लाइबेरिया का फ्लैग लगा हुआ था, इस पर भी अटैक हुआ। क्योंकि यहाँ पर बस खाली जो अटैक करने वाला जो भी ये बैठा होगा यहाँ पर, वो यही चीज़ देखता होगा कि ये जो जहाज़ है इसका कोई अफिलिएशन इसराइल से तो नहीं है। अगर कहीं पर भी ये लिंक देख रहे होंगे, हाँ इसराइल से इस जहाज़ का अफिलिएशन, उसके ऊपर अटैक हो रहा है, क्योंकि उन्हीं जहाज़ों के ऊपर अटैक हुआ है जिस पे कहीं ना कहीं इसराइल का एक लिंक है। ये भी बात दोस्तों यहाँ पर बताई जा रही है। तो ये चिंता का विषय होने के साथ साथ इंडिया को कहीं ना कहीं बाकी सारी कंट्रीज को साथ में मिलाकर एक ग्रुप बनाकर इस पर्टिकुलर रीजन में एक प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करवाना ज़रूरी है, क्योंकि आज ये अटैक हुआ है, हो सकता है कभी इंडिया के जहाज़ के ऊपर भी अटैक हो जाए, तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो उसके लिए हमें पहले से ही इस पर्टिकुलर रीजन को और ज़्यादा सिक्योर बनाना होगा। आई होप आपको बढ़िया तरीके से इस पर्टिकुलर आर्टिकल की क्लैरिटी मिल चुकी है। चलिए आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगले आर्टिकल में बात की जा रही है जो किनोआ के फार्मर्स होते हैं। ये आप देख पा रहे हो, ये जो आपको फ्रूट दिख रहा है, काफ़ी लोग समझ रहे होंगे संतरा है। संतरे की तरह ही एक और फ्रूट होता है किनोआ। तो ये जो किनोआ उगाने वाले जो फार्मर्स है दोस्तों, ये आज के समय पर काफ़ी परेशान हैं। क्यों? क्योंकि किनोआ की जो डिमांड है वो बहुत कम है और इसके प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हमको देखने को मिल रहे हैं, जिस चक्कर में फार्मर्स को ज़्यादा बढ़िया जो अमाउंट है वो नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, इनको नुकसान हो रहा है। और किनोआ ज़्यादातर पंजाब में उगाया जाता है, तो पंजाब के फार्मर्स ज़्यादातर इसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, जो स्पेशली ये फ्रूट ग्रो करते हैं।
तो डिमांड अच्छी है नहीं, प्रोडक्शन अच्छा खासा हुआ है, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हो चुका है, डिमांड नहीं है, तो ऑब्वियस ही बात है क्या हो रहा है, इसका जो प्राइस है वो ज़्यादा अच्छा फार्मर्स को मिल नहीं पा रहा है। फार्मर्स को कम कम रुपए में बेचना पड़ रहा है, क्योंकि पिछले साल यहाँ पे जो इसका प्रोडक्शन था वो 12 लाख टन था और इस बार पंजाब में किनोवा का प्रोडक्शन 13.5 लाख टन के आसपास पहुंच चुका है और पंजाब ही सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है किनोवा का। तो दोस्तों यहाँ पर जो फार्मर्स हैं उन्होंने ये बोला है कि ऑलमोस्ट 50% से जो प्राइस है वो ड्रॉप हो चुका है और काफ़ी सारे फार्मर्स ऐसे हैं जिन्होंने पिछले साल जो अपना किनोवा है वो 15 से 16 रुपए प्रति केजी के हिसाब से, पर केजी के हिसाब से सोल्ड किया था, बेचा था। लेकिन अभी क्या है, इस साल कहीं ना कहीं 7 से 8 रुपए केजी के हिसाब से बिक रहा है, क्योंकि मार्केट में इसकी डिमांड नहीं है। तो दोस्तों इस चक्कर में ये जो प्रॉब्लम्स है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है फार्मर्स के लिए, स्पेशली किनोवा फार्मर्स के लिए। ये बात यहाँ पे बताई जा रही है क्योंकि एक स्टेट गवर्नमेंट का नहीं, पंजाब सरकार का एक डेटा है जिसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है पंजाब में जो टोटल एरिया है जिसमें किनोवा उगाया जाता है वो लगभग 47,000 एक हेक्टेयर की ज़मीन है, ठीक है, इस सीज़न में। तो ऑब्वियस ही बात है एक बहुत बड़ा यहाँ पर जो अमाउंट है या बहुत बड़ा प्रोडक्शन है वो इस बार किया गया है, बट डिमांड ना होने की वजह से फार्मर्स को अच्छा प्राइस नहीं मिल पा रहा है। I hope दोस्तों आपको ये बढ़िया तरीके से पूरा मैटर जो है क्लियर हो चुका है। लेकिन एग्ज़ाम के लिए ये जो पूरा न्यूज़ है वो इतना काम का नहीं है। एग्ज़ाम के लिए अगर आपने जानना है तो थोड़ा सा किनोवा के बारे में जानना है। किनोवा इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, आज से कुछ महीने पहले लगभग फरवरी महीने के अंदर की बात कर रहा हूँ मैं, किनोवा न्यूज़ में आया था क्योंकि कुछ किनोवा का इस्तेमाल किया गया है अलग अलग चीज़ें बनाने के लिए। मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में, डोंट वरी। अब आते हैं मेन टॉपिक पर। अगर UPSC कहीं सवाल पूछता है या किसी भी एग्जामिनेशन में इस टॉपिक से सवाल आता है तो ये जो बाकी आपको नोट्स मिल रहे हैं यहीं से आएगा। क्या है किनोवा पहले जान लेते हैं। किनोवा दोस्तों एक बहुत ही ज़्यादा उगाया जाने वाला सिट्रस फ्रूट है। खट्टा यहाँ पे फल आपको देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ पर संतरा होता है, खट्टा मीठा होता है, उसी प्रकार से किनोवा होता है। ये आप देख पा रहे होंगे संतरे की तरह ही नजर आ रहा होगा। सबसे ज़्यादा इसको उगाया जाता है पंजाब में, उसके साथ साथ पाकिस्तान में। दूसरी बात दोस्तों, पूरे साल यहाँ पर इसकी जो क्रॉप है वो यहाँ पर देखने को मिलती है, चलाई जाती है, ठीक है, और कहीं ना कहीं पूरे साल ही लग जाता है इसको उगाने में। फिर इसका जो हार्वेस्टिंग पीरियड लगातार बाद में जो कटाई होती है वो नवंबर एंड से मार्च तक यहाँ पर इसकी कटाई की जाती है। देखने में बिल्कुल ये संतरे की तरह है जैसे मैंने आपको बताया, बट जो साइज़ होता है इसका थोड़ा सा छोटा देखने को मिलता है। लेकिन ये जो किनोवा है इसका एक एग्रीकल्चरल इंपॉर्टेंस भी है। इसका क्या एक महत्व है, सबसे पहले बात करते हैं फॉलन फ्रूट की। कई बार जब किनोवा की दोस्तों खेती की जाती है, इस तरीके से यहाँ पर इसको पेड़ पर लगाया जाता है, तो ये जब फल आता है ना दोस्तों, तो कहीं ना कहीं काफ़ी सारे फल टूट टूट कर नीचे गिर जाते हैं।
जिसको हम फॉलन फ्रूट बोलते हैं, ये हर एक चीज़ के साथ में होता है, हर एक पेड़ के साथ में होता है। अब जो फॉलन फ्रूट है ये कहीं ना कहीं हमारे किनोआ फार्मर्स के लिए पंजाब के अंदर एक बहुत बड़ा चैलेंज बना था। क्यों? क्योंकि जो फल गिर जाते थे नीचे ख़राब हो जाते थे, तो उनको इकट्ठा करके इनको एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदकर उसमें दफनाना पड़ता था, बंद करना पड़ता था। अगर ऐसा ना करते तो जो गिरे हुए फल हैं वो सड़ जाते और सड़ने के बाद में वो फ्लाई अटैक को एक इनविटेशन देते, फ्लाई आती उसके ऊपर में और फिर उस किनोआ को तो खाती वो, साथ ही साथ में जो हेल्दी फ्रूट्स जो भी पेड़ पर लगे हैं वो सब भी खा लेती। तो इस चक्कर में उन्होंने यही समझा जो फल गिर चुके हैं, बेकार हो चुके हैं, एक गड्ढा खोदो, उसमें रखो और बंद कर दो। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या होता है, बाद में जो कुछ फार्मर्स हैं इन्होंने इसी वेस्ट का एक इंपॉर्टेंट यूज़ निकाला। इन्होंने ये सोचा जो ये फल गिर रहा है नीचे बार बार, इसको हम गड्ढे में बंद कर रहे हैं, इससे अच्छा इसका एक यूज़ हो सकता है। और इसी वेस्ट का यूज़ करने के बाद में दोस्तों इन्होंने क्या किया, पीएच लेवल और सॉइल फर्टिलिटी को इम्प्रूव किया। जो अपनी खेती है वहाँ पर जो मिट्टी है उसके उपजाऊपना को और ज़्यादा बेहतर बनाया। कैसे? तो दोस्तों इस किनोआ का इस्तेमाल करके इन्होंने बायो एंजाइम को बनाना शुरू किया। क्या होता है बायो एंजाइम, कैसे बनाया जाता है वो भी बताऊंगा, डोंट वरी। तो इन्होंने बायो एंजाइम बनाया इस वेस्ट वाले फ्रूट से जिसको ये दबाने वाले थे, और उस बायो एंजाइम का इन्होंने यूज़ किया हमारे जो एग्रीकल्चर उसको और बढ़िया करने के लिए। ये आप देख पाओगे कुछ फार्मर्स हैं पंजाब के जो कि बायो एंजाइम बना रहे हैं। ये सब सड़े हुए किनोआ हैं जो गिर चुके हैं पेड़ से, उनको ये यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो होता क्या है बायो एंजाइम? केमिकली जो बायो एंजाइम्स होते हैं ये एक बहुत बड़ा मिक्सचर होता है। किस किस चीज़ का? कुछ ऑर्गेनिक सब्सटेंस का, जैसे प्रोटीन, सॉल्ट, कुछ और दूसरे मटेरियल्स हो गए, ये सब चीज़ दोस्तों यहाँ पर यूज़ की जाती है, समझ गए। और इसको प्रोड्यूस किया जाता है फर्मेंटेशन के माध्यम से। जितना भी जो ये ऑर्गेनिक वेस्ट होता है इसमें यहाँ पर एक फर्मेंटेशन की प्रक्रिया की जाती है। सवाल यहाँ पर यह उठता है कि ये आखिरकार जो फर्मेंटेशन है वो एग्जैक्टली होता क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे जब बात करते हैं फर्मेंटेशन की, तो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम एक सब्सटेंस को ब्रेक करते हैं छोटे छोटे सब्सटेंस में। एक बड़ा सब्सटेंस है, कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस, उसको सिंपलर सब्सटेंस में, छोटे छोटे सब्सटेंस में तोड़ देते हैं। कैसे? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प से, जैसे यीस्ट हो गया, बैक्टीरिया हो गया, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस फर्मेंटेशन प्रोसेस में। और इसी फर्मेंटेशन से जो बियर है, शराब है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बनाई जाती हैं, दही बनाई जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो यह भी क्या क्या यहाँ पे क्या किया जा रहा है, इसको प्रोड्यूस किया जा रहा है फर्मेंटेशन ऑफ ऑर्गेनिक वेस्ट से, जिसमें कई सारे फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल यानी कि सब्जियों के छिक्कल हैं, सड़े बड़े जो फूल पौधे हैं, है ना, उन सबको यहाँ पर मिक्स कर दिया जाता है शुगर में, जैगरी के साथ में, मोलेसेस वाटर के साथ में, और ये फर्मेंट करने के बाद में इस तरीके से बायो एंजाइम हमको मिलता है। और ये जो बायो एंजाइम है इसका जो यूज़ है वो हमारी डेली की लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा है।
इसका हम as a natural cleanser use कर सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों बायो एंजाइम के बेनिफिट्स भी काफ़ी सारे हैं, क्योंकि इसके अंदर में अच्छे माइक्रोब्स होते हैं, तो कहीं ना कहीं कह सकते हो कि एक बढ़िया मेथड है। इससे हमारी जो एनवायरनमेंट है वो इम्प्रूव हो सकती है। एनवायरनमेंट को, एनवायरनमेंट का जो वेस्ट था, हमने उस वेस्ट से एक ऐसी चीज़ बनाई जो हमारे बाकी एनवायरनमेंट को बचा सकती है। इससे क्या होता है कि कभी-कभी हम अपने मिट्टी के अंदर में जो केमिकल्स होते हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं, है ना, तो वो जो केमिकल्स का ओवर यूज़ हो चुका है उसको बैलेंस करने के लिए भी इसी बायो एंजाइम का छिड़काव किया जाता है। इतना ही नहीं, पंजाब के अंदर में जहाँ पे वाटर टेबल लगातार कम होता चले जा रहा है, नीचे जा रहा है, पानी गंदा भी हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है वहाँ पर। तो बायो एंजाइम कहीं ना कहीं जो ये सॉइल है, जो ये मिट्टी है, उसको और ज़्यादा उपजाऊ बना बना रहा है, और ज़्यादा उपजाऊ बना रहा है, तो उसमें भी यहाँ पे कहीं ना कहीं बायो एंजाइम का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। तो ये इस तरीके से बायो एंजाइम हेल्प कर रहा है फार्मर्स की। तो वो कैसे बन रहा है? किनोवा से। किनोवा से ही बायो एंजाइम रिसेंटली बनाया गया, जिस वजह से ये न्यूज़ में था। तो किनोवा क्या है, इसका इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस क्या है, हर एक चीज़ मैंने यहाँ पर डिस्कस की है। आपके दो आर्टिकल ऐड करके मैंने पढ़ा दिए हैं। आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। दोस्तों अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो, आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको पूरे क्लास के जो ई नोट्स है, डिजिटल नोट्स जिसको हम बोलते हैं, वो आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। जैसे अभी हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया, दो आर्टिकल डिस्कस किए, इसमें कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन था, वहीं से एग्जामिनेशन में सवाल पूछा जाएगा। तो वो सारी चीज़ें आप अगर लिखने बैठोगे या नोट्स बनाने बैठोगे, हो जाएंगे घंटे, और उस चक्कर में बाकी की पढ़ाई नहीं हो पाएगी, एनर्जी सारी यहीं चली जाएगी। इसका एक अच्छा सोल्यूशन है, केवल वीडियो देखना है, एनर्जी बची रहेगी, बाकी कंसंट्रेशन पावर दूसरे सब्जेक्ट्स में लगाना है, लिखने वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों? इसके प्रॉपर जो प्रिंटेड नोट्स हैं दोस्तों, वो आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं इस पर्टिकुलर ग्रुप में। तो एक पीडीएफ मिलता है जो कि प्रिंटेबल फॉर्म का होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, सारा कंटेंट उसमें सिक्योर होता है। डेली ये पीडीएफ आपको इस प्रोवाइड, इस पेड ग्रुप में प्रोवाइड करवा दिया जाता है, और ये पीडीएफ आप पढ़ लोगे, आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा हुआ है इस ग्रुप में, तारीख के बेसिस पर आप किसी भी तारीख का पीडीएफ ओपन करिए, पढ़िए, डिलीट कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। आपका स्टोरेज का भी कोई इशू नहीं है क्योंकि सारा कंटेंट इस ग्रुप में सिक्योर है। और इन सब डेटा को पाने के लिए इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. आपने अपने सिलेक्शन तक, मतलब आपका जब तक सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप चार सौ निन्यानवे में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। ये अमाउंट आप इधर उधर खर्च कर देते होंगे कभी कभी, ये इन्वेस्टमेंट इधर की साइड में आपको बहुत हेल्प करने वाला है। और ये जो इन्वेस्टमेंट है गारंटी है, आपको कुछ दिन में लगेगा कि जो यहाँ पर मेरा अमाउंट था वो मुझे रिकवर हो चुका है, लेकिन आपको बेनिफिट्स लगातार मिलते रहेंगे। नाउ इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना कि I want to join this group, आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक करना कि मुझे एग्जैक्ट किस तरीके से फ़ायदे होंगे। अपने आप को पूरी तरह से सेटिस्फाई करने के बाद में दोस्तों आप ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
चलिए, बाकी एक बात, एक रिक्वेस्ट रहती है हमेशा आपसे यार, मेक श्योर क्या करो वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। 5000 लाइक्स का हमारा एक सिंपल सा टारगेट होता है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर, क्योंकि आज संडे है, संडे में न्यूज़ आर्टिकल्स होते हैं कम, लेकिन कुछ बेहतरीन आर्टिकल्स होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको हम छोड़ नहीं सकते। उसी प्रकार से आज के साइंस एंड टेक के पेज पर यहाँ पर ये आर्टिकल प्रेजेंट है। यार ये मैं टैग को अपडेट करना भूल जाता हूँ यार, याद नहीं रहता, ये टैग गलत लगा हुआ है, ठीक है। ये पेज नंबर आपका जो साइंस एंड टेक का पेज है ना आज के न्यूज़पेपर में, वहीं पर साइड में आर्टिकल प्रेजेंट है। और भी आर्टिकल थे वो काम के नहीं है, ये ज़्यादा काम का है। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है पोलर बियर के बारे में, ठीक है। जो बर्फ़ में रहने वाले जो बियर आपको दिख रहे हैं, ये वहाँ पे इतना इतना आराम से कैसे रह लेते हैं, इतने ठंडे वाली जगह में कैसे रह लेते हैं? क्योंकि इनके जो फर हैं दोस्तों, ये इनको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाता है उस ठंड से। तो पोलर बियर के फर से ही इंस्पायर हुआ हुआ एक फाइबर तैयार किया गया है, एक कपड़ा तैयार किया गया है, और वो जो फाइबर है वो एरोजेल से तैयार किया गया है। आपने एरोजेल का नाम कभी ना कभी सुना होगा। कुछ दिनों पहले इंडियन एक्सप्रेस के वीडियो में मैंने आपको एरोजेल के बारे में पढ़ाया था। तो ये आपको दिखाई देंगे, ये रहे वो एरोजेल्स दोस्तों, ठीक है। तो इसी एरोजेल का यूज़ करके एक पर्टिकुलर कपड़ा तैयार किया गया है, जिससे क्या होगा, जो ठंड है दोस्तों वो रुक जाएगी, हीट को वो ब्लॉक कर देगा। तो क्या हुआ है कि जो पोलर बियर का फर है ऊपर, इनके ऊपर, या आप इनकी खाल देख रहे हो, अभी जो मेन स्किन है वो तो नीचे है, उनकी स्किन को ठंड लगने से बचाते इनके ऊपर के बाल हैं, ये फर बचाता है। रिसर्चर्स ने इसको इससे इंस्पायर होते हुए, इसको देखते हुए एक एरोजेल फाइबर को प्रेजेंट किया, ठीक है, जिसके अंदर भी यही प्रॉपर्टीज़ हैं। और ये जो कपड़ा है ये वॉशेबल है, इसको आप धो सकते हो, डाई कर सकते हो, लंबे समय तक टिकेगा, और इसको हम एडवांस टेक्सटाइल्स में यूज़ कर सकते हैं। और ये कहीं ना कहीं रिसर्चर्स को ये भी अलाउ करता है कि भाई इस स्वेटर को, इससे बनाए हुए जो स्वेटर्स को हम टेस्ट कर सकते हैं, इसका जो थर्मल इंसुलेशन है वो काफ़ी इंप्रेसिव होगा, ये हीट को ब्लॉक कर सकता है। तो एरोजेल्स दोस्तों सबसे बढ़िया मटेरियल है थर्मल इंसुलेशन के लिए। अगर हीट को रिड्यूस करना है, ब्लॉक करना है, तो एरोजेल सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसी से मिलाकर बनाया गया एरोजेल फाइबर, और इसी एरोजेल फाइबर से यहाँ पर दोस्तों एक क्लॉथ डेवलप किया जा सकता है, कपड़ा बनाया जा सकता है जो हीट को ब्लॉक कर सके। लेकिन ये कहाँ से इंस्पायर हुआ हुआ है? पोलर बियर के फर से इंस्पायर हुआ हुआ है, तो जिस वजह से ये न्यूज़ में है। अब ये फोटो मुझे हाथों हाथ मिल गया, ठीक है। ये आर्टिकल दोस्तों आपका साइंस एंड टेक के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। ये अगर आप देखते हो, ये ए है और इधर बी है। यहाँ पर जो पोलर बियर है, पोलर बियर को अगर ठंड नहीं लग रही है, उसके पीछे का रीज़न ये है कि इसको जो नीचे खाल है ना, इस खाल के ऊपर जो ये बाल हैं, इसके हेयर्स, वो कहीं ना कहीं इस हीट को रिड्यूस करते हैं, हीट को कम करते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब इसी तरीके से आप देख पाओगे ये जो कपड़ा है ये किससे बना दिया गया, एरोजेल से बना दिया गया। तो एरोजेल से बनाने के बाद में ये आप देख पाओगे ये एरोजेल टेक्सटाइल है, ऊपर एरोजेल का कपड़ा लगा दिया गया, नीचे हमारी खाल है, तो हमने एरोजेल का कपड़ा पहन लिया। तो इससे क्या होगा, अगेन इसी तरीके से काम करेगा जैसे पोलर बियर का फर काम करता है।
ठीक है, ये अब ये वाला फोटो देखो, डी और ई वाला फोटो देखो। डी में दिखाया गया है जो पोलर बियर है, इनका ये जो ऊपर हेयर है, ज़रा इसको देखो। पोलर बियर का जो हेयर है ना दोस्तों, ये पोलर बियर का एक छोटा सा बाल, एक सिंगल बाल को लेकर दिखाया गया है। इस बाल का जो ये शेल है बहुत ही ज़्यादा डेंस शेल है और अंदर यहाँ पर इसका मेन पोरस, पोरस कोर है। और जो एरोजेल होता है, एरोजेल का जो एक फाइबर, एक धागे को साइड से देखोगे जो बाल के हिसाब से होगा, तो उसमें भी आपको बिल्कुल सिमिलर चीज़ें नजर आएंगी। इसकी एक डेंस शेल और नीचे पोरस कोर, ठीक है। तो बिल्कुल कहीं ना कहीं आप कह सकते हो सिमिलर तरीके से ये काम कर सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। एरोजेल फाइबर का एक सबसे बेहतरीन यूज़, ठीक है। लेकिन अभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत सारी और भी चीज़ें हैं एरोजेल्स के बारे में जो कि पता होनी चाहिए। क्या है एरोजेल्स, कैसे बनते हैं, इनका मेन उपयोग कहाँ कहाँ पे और भी किया जा सकता है। एरोजेल दोस्तों एक हाईली पोरस मटेरियल है जो कि बनता है एक जेल से, नाम ही जेल है। अब होता क्या है दोस्तों, जेल में हमेशा लिक्विड होता है, है ना, जेल हमारा लिक्विड वाला होता है, लेकिन यहाँ पर लिक्विड को रिप्लेस कर दिया गया है गैस से। ये एरोजेल आप हाथ में देख रहे हो, ये एक सॉलिड चीज़ है, ठोस बिल्कुल, लेकिन सबसे हल्का है ये। दुनिया का सबसे लाइटेस्ट सॉलिड चीज़ जो कि यहाँ पर इंसान ने देखी है वो है एरोजेल। एरोजेल जाना जाता है अपनी लो डेंसिटी के लिए, अपने कम वजन के लिए, प्लस इसकी जो थर्मल प्रॉपर्टीज जैसे मैंने आपको बताया, एक एकॉस्टिक इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी। ये हीट को रिड्यूस कर सकता है, आवाज़ को भी ब्लॉक कर सकता है, ठीक है। बाकी इसके कॉम्पोजिशन की बात करेंगे तो ये जो एरोजेल्स हैं इसके अंदर में आपको छोटे-छोटे नैनो पार्टिकल्स देखने को मिलेंगे, पॉलीमर देखने को मिलेंगे जो आपस में जुड़े हुए हैं और इस पूरे सॉलिड को बनाते हैं। इसमें जो कॉमन मटेरियल यूज़ किया जाता है एरोजेल को बनाने के लिए वो है सिलिका, कार्बन, मेटल ऑक्साइड और पॉलीमर। अब एरोजेल की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, जैसे मैंने आपको बताया लो डेंसिटी, इसका वजन बहुत कम है, हल्का है। एरोजेल जाने जाते हैं अपनी कम वजन के लिए। कभी-कभी इनको फ्रोजन स्मोक के नाम से जानते हैं। ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एक धुआं हाथ में पकड़ रखा है, जमा हुआ धुआं है ये, है ना। तो एक लाइटेस्ट सॉलिड मटेरियल है जो कि इंसान अभी जानता है। प्लस हाईली पोरस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बोला जाता है कि जो एरोजेल है दोस्तों, इसका जो इंटरनल सरफेस अगर आप देखोगे, ठीक है, इसका यूज़ हम अलग-अलग जगह पे कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बोला यह भी जाता है कि जैसे ये मतलब कुछ ना पॉइंट्स यार यहाँ वापस से रिपीटेड हो चुके हैं। अब थर्मल इंसुलेशन है, हीट को रिड्यूस करेगा, तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा हम इसे अलग-अलग और भी एस्पेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। एकॉस्टिक इंसुलेशन यानी इसका जो स्ट्रक्चर है ये साउंड एब्जॉर्बिंग कैपेबिलिटीज़ के साथ में आता है, ये साउंड को एब्जॉर्ब कर सकता है। मतलब अगर कहीं पर शोर शराबा है, नॉइज़ को रिड्यूस करना है, तो उसके लिए भी एरोजेल का यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, समझ गए। तो ये इसके यूजेस हैं अलग-अलग जगह पर। लेकिन इतना ही नहीं, ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है।
एनवायरनमेंट के लिए भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे क्योंकि यहाँ पर ये जो एरोजेल है इसका जो सरफेस एरिया है दोस्तों, ये एनवायरनमेंट के लिए इसलिए यूजफुल हो सकता है कि ये वाटर को प्योरीफाई कर सकता है, पानी को साफ कर सकता है, एयर को फिल्टर कर सकता है, क्योंकि एक एब्जॉर्बेंट की तरह भी काम करता है। ठीक है, जो जहर है, जो पॉल्यूटेंट्स हैं, उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब करने का काम करता है। इतना ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। एरोजेल्स को हम इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज़ कर सकते हैं उसके इलेक्ट्रिकल और थर्मल प्रॉपर्टीज़ के माध्यम से। एरोस्पेस में यूज़ कर सकते हैं लाइट वेट कंपोनेंट्स के लिए। ठीक है, तो थर्मल प्रोटेक्शन के लिए, इंसुलेशन के लिए, हर एक जगह हम स्पेस मिशंस में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात आती है चैलेंजेस और फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स की। तो सबसे बड़ी जो दिक्कत है एरोजेल में वो यह है कि इसकी प्रॉपर्टीज़ तो बहुत सारी हैं, बहुत अलग अलग यूज़ है, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज यह है इसको बनाने में। इसको बनाने में जो कॉस्ट लगती है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से दोस्तों एरोजेल्स का यूज़ आज के समय पर इतने बड़े लेवल पर नहीं हो पाता है। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। One of the most important article हमारे आज के Newspaper का, क्योंकि आपको पता है संडे में फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन पेज आता है। अब वहाँ पे यार टेलीकॉम बिल को लेकर एक आर्टिकल है, यूके इमिग्रेशन बिल को लेकर एक आर्टिकल है, वो ऑलरेडी डिस्कशन किया हुआ है बहुत बार। टेलीकॉम बिल तो हम चर्चा कर ही रहे हैं पिछले कई दिनों से, वो इतने काम के नहीं है। अब ये आर्टिकल थोड़ा हमारा ज़्यादा काम का है, इंडिया मालदीव्स रिलेशंस, ये इसलिए भी काम का है, UPSC का फेवरेट टॉपिक है। यहाँ से प्रीलिम्स में दो क्वेश्चन, इवन मेंस में 2013 के अंदर में एक ही साल में दो क्वेश्चंस पूछे गए थे मालदीव्स को लेकर। अब इमेजिन करो, तो टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वापस से, क्योंकि उस समय पर भी इसी तरीके से न्यूज़ में था और आज भी ये जो टॉपिक है आग की तरह फैला हुआ है, क्योंकि मालदीव्स के अंदर पॉलिटिक्स में एक बहुत बड़ा चेंज आया है, जिसकी वजह से भारत और मालदीव्स के जो संबंध है वो ख़राब हो रहे हैं। और ये जो संबंध है ये आज के समय पर ज़्यादा मैटर करते हैं। ये आप फोटो देख पा रहे हो, इस फोटो में यहाँ पे पीएम मोदी हैं और दूसरी तरफ मालदीव्स के प्रेसिडेंट आपको नजर आएंगे। ठीक है, ये मुइजू जो है, मोहम्मद मुइजू, ये नए प्रेसिडेंट हैं, अभी नए प्रेसिडेंट बने। इनसे पहले जो प्रेसिडेंट थे उनका जो संबंध है इंडिया के साथ में वो ज़्यादा अच्छा था। उन्होंने भारत के साथ में मालदीव्स के रिलेशंस को बनाया रखा, वो प्रो इंडिया थे। लेकिन ये जो व्यक्ति है ये बिल्कुल अगेंस्ट इंडिया है। ठीक है, ये इंडिया को कहीं ना कहीं तरीके से पूरा हटाना चाहता है मालदीव से, आपको पता है। और दूसरी बात, यहाँ पर इस व्यक्ति का जो पूरी तरह से झुकाव है वो चाइना की साइड में है, प्रो चाइना पर्सन है। इनको पहले भी देखा जा चुका है और अभी भी यहाँ पर आप देख पाओगे बड़ी बड़ी मीटिंग्स चाइना के साथ में यहाँ पर ये करते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो अभी हम बात करेंगे आखिरकार क्या है, और मैं आपको पहले तो ये बताऊंगा इंडिया मालदीव्स कितने ज़्यादा करीबी देश हैं आपस में। फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक लेटेस्ट डिप देखने को मिल रहा है इंडिया और मालदीव्स के रिलेशंस के बीच में, इन संबंध में क्या टकरारे आ चुके हैं वो आपको यहाँ पर बताया जाएगा। ठीक है, ये आप देख पाओगे, बहुत सारे और भी जो सिग्निफिकेंट्स हैं इसके, सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए फिर शुरुआत करते हैं बिना कोई देरी करे।
दोस्तों ये टॉपिक डायरेक्टली आपको GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्प करेगा। तो भारत और मालदीव्स के संबंध, सबसे पहला सिक्योरिटी पार्टनरशिप। दोनों देशों के बीच में जो डिफेंस रिलेशंस है वो भी काफ़ी मजबूत हैं। दोनों देशों के बीच में कई सारे अभ्यास होते हैं, जॉइंट एक्सरसाइज होती हैं, जैसे एक्वेरिन, उसके अलावा दोस्ती एकथा, देन ऑपरेशन शील्ड, इसकी शुरुआत होती है 2021 में। तो अलग अलग प्रकार के अभ्यास होते हैं। इतना ही नहीं, भारत ने मालदीव्स की जो नेशनल डिफेंस फोर्स है इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाई है, ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटीज हमने इनको दी हैं। और आप कह सकते हो 70% जो डिफेंस ट्रेनिंग रिक्वायरमेंट्स है मालदीव्स की वो इंडिया पूरी कर रहा है। ये हाल। दूसरा यहाँ पर रिहेबिलिटेशन सेंटर की, तो भारत और मालदीव्स ने कई सारे कॉन्ट्रैक्ट साइन करे। अद्दू रिक्लेमेशन शोर प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट को यहाँ पर साइन किया। प्लस इंडिया ने अद्दू के अंदर में रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाए, ड्रग डिटॉक्सिफिकेशन सेंटर बनाया गया, भारत की हेल्प से बनाया गया। ये जो सेंटर है ये कह सकते हो 20 high impact community development project में से एक है, यानी बहुत सारे और भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स भारत ने वहाँ पे इंप्लीमेंट किए हैं, उसमें से एक ये था। बाकी health care, education, fisheries, tourism, sport, culture, सभी सेक्टर्स के अंदर में इंडिया ने लगातार अपना इन्वेस्टमेंट किया है, लगातार प्रोजेक्ट्स लगाए हैं मालदीव्स के अंदर में, ताकि मालदीव्स को अपनी साइड में रखा जा सके। मालदीव्स अगर आप, आप जियोपॉलिटिक्स के पर्पज से देखोगे तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है इंडियन ओशन के अंदर में, ठीक है, जिस पे कोई दूसरा कंट्री हमेशा की तरह अपना पैर जमाने की कोशिश करेगा। लेकिन मालदीव्स के लिए भारत भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इंडिया के लिए मालदीव्स भी इंपॉर्टेंट है, दोनों एक दूसरे के लिए इंपॉर्टेंट है। लेकिन आज के समय पर ये जो रिलेशंस हैं इसमें जो कड़वाहट है ये कहीं ना कहीं इंडिया के लिए चिंता पैदा कर सकती है। ये कहीं ना कहीं चाइना को एक कह सकते हो कि रास्ता दे सकती है मालदीव्स में घुसने का, जो कि दे चुकी है ऑलरेडी। फिर बात आती है इकोनॉमिक कॉपरेशन की। तो मालदीव्स की जो इकॉनमी है दोस्तों वो ज़्यादातर टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है। ज़्यादातर यहाँ पर लोग घूमने जाते हैं, पैसा खर्च करते हैं, जिससे उनकी इकॉनमी चल रही है। अब हुआ क्या, अगस्त 2021 के अंदर में एफकॉन एक इंडियन कंपनी है, इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया मालदीव्स के साथ में, great Male connectivity project Maldives के। क्योंकि अगर आप मालदीव्स को एक बार मैप में देखते हो, एक, एक सेकंड रुको यार, एक मैप आपको दिखाता हूँ। ये मैप अगर आप देखते हो तो नीचे ये मालदीव्स है। मालदीव्स ऐसा नहीं कि एक ही आइलैंड है, छोटे छोटे बहुत सारे आइलैंड से मिलकर ये मालदीव बना हुआ है। तो इनकी, इसकी जो कैपिटल मालदीव्स की माले, इसको दूसरे दूसरे आइलैंड के साथ में जोड़ने के लिए great Male connectivity project start किया गया। इसके लिए भारत ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स यहाँ पर इन्वेस्ट करने की बात की है। तो इंडिया यहाँ पर कहीं ना कहीं मालदीव के लिए तीसरा ट्रेड पार्टनर बनकर आया 2021 में। इतना ही नहीं, बायलेटरल यूएस डॉलर की जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है वो हमने की हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और मालदीव्स के मॉनेटरी अथॉरिटी के बीच में। इंडिया मालदीव्स का जो रिलेशन है ये इसको सबसे बड़ा झटका लगता है कब, जब मालदीव चाइना के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना शुरू करता है 2017 में, क्योंकि अब चाइना का इन्फ्लुएंस मालदीव्स में बढ़ना शुरू हो गया।
तो इंडिया को ऑब्वियस सी बात है इसका एक दर्द होगा, क्योंकि हम नहीं चाहते चाइना अभी जैसे श्रीलंका में पैर पसार कर बैठा है उसी तरीके से मालदीव्स में पर ही बैठ सके। फिर बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की, तो यहाँ पे बात की जा रही है हेनामधु इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ये जो एयरपोर्ट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है ये भी इंडिया के अंदर में ही है। इंडिया ने यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करवाया है। 2022 में national college for policing and law enforcement, इसका उद्घाटन इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने किया था। ये अभी तक का सबसे बड़ा ग्रांट प्रोजेक्ट है जो इंडिया के थ्रू लगाया गया है मालदीव्स में। इतना ही नहीं, ग्रेट माले प्रोजेक्ट के बारे में आपको बता रहा था, ये अभी तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जिसमें इंडिया ने 400 मिलियन यूएस डॉलर्स का लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करवाया है। 100 मिलियन का स्पेशल ग्रांट दिया है जो कि हम उससे लेंगे भी नहीं। और इस तरीके से मालदीव की जो कैपिटल है माले, इसको आसपास के छोटे-छोटे आइलैंड्स से जोड़ा जा रहा है इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के माध्यम से। तो एक पुल बनाया जाएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है कि लगभग 6.7 किलोमीटर का एक लंबा पुल है और वो जो पुल है वो माले को आसपास के अलग-अलग आइलैंड के साथ में जो मालदीव्स के ही हैं, जैसे विलिंगली, गुलीफालू, फिर उसके बाद में थिलाफुशी, इस प्रकार के आइलैंड से जोड़ेगा। ये जो प्रोजेक्ट है इसको फंड मैंने आपको बताया किस तरीके से दिया जा रहा है, समझ गए। तो ये भी अपना आप में एक बिगेस्ट प्रोजेक्ट है जो कि इंडिया की सपोर्ट से बन रहा है। फिर अब बात यह आती है कि आपने एक तरफ तो देखा कि हाँ कितने ज़्यादा गहरे संबंध है दोनों के बीच में, दूसरी तरफ दोनों देशों के जो रिलेशंस हैं, इनके जो संबंध हैं, इसमें कुछ समस्याएं आ चुकी हैं। सबसे पहली समस्या चाइनीज़ इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट्स। जो मालदीव्स है ये बहुत सारे देशों की तरह जो इंडियन ओशन रीजन में है वो कहीं ना कहीं चाइनीज़ इन्फ्लुएंस में आ रहे हैं, चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट की लालच में पड़ रहे हैं, जैसे श्रीलंका पड़ा था और जैसे पाकिस्तान पड़ा हुआ है। तो अब एक समय बाद वो उसके चाइना के कहने पे चल रहे हैं। तो जो मालदीव्स है इनके पास में बहुत सारा चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी आ चुका है। मालदीव्स सबसे बड़ी बात चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा बन चुका है। चाइना ने लगातार फंड किया है, मालदीव्स के अंदर में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लगाए हैं, पोर्ट्स डेवलप करें, एयरपोर्ट्स, ब्रिजेस, दूसरे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स को भी डेवलप किया है। क्यों? क्योंकि चाइना इंडिया के किनारे किनारे एक तार बुनना चाहता है जिसको हम बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल, मोतियों की माला बुनना चाहता है जिससे इंडिया को घेरना चाहता है। और इस घेराव में मालदीव इंपॉर्टेंट कंट्री है। श्रीलंका में तो पहले ही यहाँ पे पैर पसार लिए, बांग्लादेश में कंट्रोल है चाइना का, पाकिस्तान पूरी तरह से वो तो चाइना के कहने पे ही चल रहा है। अब इधर बचा मालदीव्स। मालदीव्स पर भी इन्होंने इस तरीके का इन्वेस्टमेंट किया। इससे क्या कर दिया इन्होंने, पूरा स्ट्रिंग ऑफ पर्ल, मोतियों की माला बुंदी इंडिया के चारों तरफ, यानी इंडिया को कंट्रोल करने के लिए, काउंटर करने के लिए। China as a string of pearl initiative लगातार इंडियन ओशन के अंदर जो प्रेजेंट कंट्रीज हैं वहां पर इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश कर रहा है। फिर बात आती है शिफ्ट इन अलायंस, थोड़ा चाइना को फ़ायदा नज़र भी आया। क्यों? क्योंकि मालदीव्स के अंदर में दोस्तों अभी यहाँ पर जो प्रेसिडेंट चेंज होते हुए नजर आए, पहले वाले सही थे, उससे पहले प्रो चाइना थे, अब जो आ चुके हैं वो अगेन प्रो चाइना है।
ठीक है, उनका, उनके ऊपर भी चाइना का जो इन्फ्लुएंस है वो काफ़ी ज़्यादा है। भारत के लिए चिंता क्या है? इंडिया के लिए चिंता यह है कि चाइना का प्रेजेंस हम नहीं चाहते इंडियन ओशन में बढ़े, जैसे श्रीलंका में बढ़ा, पाकिस्तान में बढ़ा, हम नहीं चाहते मालदीव्स में भी इंक्रीज हो। चाइना को कोई बंदरगाह वगैरह मिले मालदीव्स में, हम नहीं चाहते, क्योंकि ये हमारे इंडियन ओशन की सिक्योरिटी के लिए काफ़ी बड़ा चैलेंज, काफ़ी बड़ा खतरा हो सकता है। इवन इंडिया के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए भी एक बहुत बड़ा चुनौती हो सकती है। फिर बात है इंडिया इसके लिए क्या कर रहा है। इंडिया ने भी यहाँ पर रिस्पॉन्ड किया है इसको अपने एक स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट के साथ में। हमने भी मालदीव्स के साथ में रिलेशंस को मजबूत करने की बात की, हमने भी लगातार पैसों का सपोर्ट प्रोवाइड करवाया, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स लगवाए, डिफेंस कॉपरेशन इंप्रूव किया, लेकिन वहाँ की जब सरकार बदल चुकी तो उसमें हमारा कोई ऐसा अब कुछ कहना है नहीं। हम तो अपना काम कर रहे थे ताकि जो मालदीव्स है वो इंडिया के साथ में रहे। हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी हमेशा से चाइना को काउंटर करती हुई नजर आई है। जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो हम अपने आसपास के जो पड़ोसी देश हैं उनकी मदद कर रहे हैं। कोविड के समय पर सबकी सभी आस पड़ोसी देश को वैक्सीन्स प्रोवाइड करवाने का काम इंडिया ने सबसे पहले किया। ठीक है, फिर बात करते हैं पॉलिटिकल डेवलपमेंट की। ये जो प्रेसिडेंट आप देख पा रहे हो इनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद सोलिह। ये इनका इलेक्शन होता है 2018 में, तब से अब तक ये प्रेसिडेंट बने रहे और इनका इंडिया के प्रति जो रिलेशन है वो काफ़ी अच्छा रहा। ये प्रो इंडिया व्यक्ति थे। इन्होंने यहाँ पर देखा इंडिया की तरफ जाने से ज़्यादा फ़ायदा है, ना कि चाइना की तरफ जाने से। तो उन्होंने भारत चाइना सबको, सबके रिलेशंस को इन्होंने मेंटेन किया, लेकिन इंडिया के साथ में जो अपने रिलेशंस थे, ट्रेडिशनल टाइप्स थे, उसको बरकरार रखा। फिर बात आती है स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की। तो जो मालदीव्स का जो लोकेशन है, क्यों इतना पीछे मालदीव्स के पड़े हुए हैं इंडिया भी चाइना भी? रीज़न यह है कि इंडियन ओशन में जो जिस जगह पे मालदीव्स है वो लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से दुनिया भर का व्यापार हो रहा है। ठीक है, एज अ रिजल्ट अगर आप देखोगे तो दोनों कंट्रीज जो हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं मालदीव्स के अंदर में उसको लगातार देख रही हैं। किसका इन्फ्लुएंस कितना बढ़ रहा है उसके ऊपर भी यहाँ पे लगातार एक नज़र बना के रखी जा रही है। दोस्तों I hope आपको यहाँ पर ये जो बात है वो समझ में आ रही होगी। जियोपॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सभी लोग मतलब अपने अपने फ़ायदे के लिए काम कर रहे हैं। अब थोड़ा सा हम लोग मालदीव्स की ज्योग्राफी को देख लेते हैं, समझ लेते हैं। तो मालदीव्स की जब बात करते हैं दोस्तों तो ये कहाँ पर लोकेटेड है? इंडियन ओशन में लोकेटेड है। ठीक है, इसके बहुत छोटे छोटे आइलैंड्स, ऐसा नहीं है पूरा एक ही आइलैंड है, छोटे छोटे कई सारे आइलैंड्स के माध्यम से यहाँ पर ये जुड़ा हुआ है। ठीक है, और दूसरी चीज़ दोस्तों यहाँ पे मैंने जैसे बोला मालदीव जो है ना भारत से अलग होता है 8 डिग्री चैनल से। अगर मैं आपको ये वाला फोटो दिखाऊं तो यहाँ पर आपको 8 डिग्री चैनल नजर आएगा। ये रहा, ये जो लाइन है यह है 8 डिग्री चैनल। अब इसी चैनल के ऊपर आप देख पाओगे तो लक्षद्वीप है, इंडिया का मिनिकॉय है, और नीचे आपको यहाँ पे मालदीव्स नजर आएगा। तो मालदीव्स और लक्षद्वीप को अलग करने के लिए, भारत और मालदीव्स को अलग करने के लिए यहाँ पर 8 डिग्री चैनल ये काम करता है। यह है 8 डिग्री चैनल, ध्यान रखना। और उसी तरीके से यहाँ पर है ये 10 डिग्री चैनल, जिसको लेकर UPSC ने क्वेश्चन पूछा। स्टार्टिंग में मैंने आपसे प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछा। ठीक है, तो जो 10 डिग्री चैनल है वो कौन-कौन से दो आइलैंड्स को अलग करता है? अंडमान को और निकोबार को अलग करता है।
समझ गए? आई होप आपको ये क्लैरिटी मिल चुकी है। तो अभी 10 डिग्री चैनल को क्वेश्चन पूछा गया है, हो सकता है 8 डिग्री चैनल को लेकर सवाल पूछ लिया जाए क्योंकि ये भी न्यूज़ में है। तो लक्षद्वीप और मालदीव्स को अलग करने का काम करता है ये 8 डिग्री चैनल, ठीक है। अब देखो UPSC ने मेंस में यहाँ से कितने सवाल पूछे 2013 में, डायरेक्ट सवाल, what do you understand by the string of pearls, how does it impact India, briefly outline the steps taken by India to counter this. चाहो तो आप इन क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हो क्योंकि कल कोई मेंस का क्वेश्चन दिया नहीं था, चाहो तो आज आप लगा सकते हो, ठीक है, लिख सकते हो। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल का मतलब क्या है, कैसे भारत के ऊपर इंपैक्ट डाल रहा है, प्लस क्या-क्या भारत ने स्टेप ली है इसको काउंटर करने के लिए। और 2013 में एक और question, discuss the political developments in Maldives in last 2 years. उस समय के 2 साल पहले के जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ मालदीव्स में वो डिस्कस करने के लिए कहा गया। साथ ही साथ में बोला गया कि जो भी चेंज हुए हैं क्या उससे भारत को चिंता होना चाहिए। तो ये आप देख पाओगे अगेन ऐसा ही क्वेश्चन, और पॉसिबिलिटी है कि नेक्स्ट ईयर आपको ऐसा एक और क्वेश्चन देखने को मिल जाए क्योंकि ऐसे ही बदलाव दोबारा हुए हैं मालदीव्स के अंदर में, समझ गए। तो इस तरीके से आपने पढ़ना होता है दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें जो कि हमें ध्यान में रखनी होती हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आर्टिकल अगर यहाँ पर टैग को ध्यान मत रखना। डिस्कशन में ऐसा ना हो कि आप क्वांटिटी पे काम कर रहे हो, डिस्कशन में होना चाहिए आप क्वालिटी के ऊपर काम करो, आपको हेल्प हो रही हो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। इस तरीके से यहाँ पे डिस्कशन को मैं लेकर चल रहा हूँ। भले ही मैं कम आर्टिकल ले लेता हूँ किसी दिन, जो कि काम के होते हैं मेन, उसके ऊपर मेरा फोकस है। अभी और भी जो न्यूज़ हैं, ये न्यूज़ है, वो न्यूज़ है, क्राइम की न्यूज़ है, वो सब पढ़नी दोस्तों बेकार है, आपका टाइम वेस्ट होगा, समझ गए। आप रोज़ अखबार से आठ दस आठ से दस खबरें निकालो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आता है यहाँ पर एक और यहाँ पे पॉइंट न्यूज़ में, ये ज्योग्राफी के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात कर रहे हैं बाब एल मंडेब की। अभी हम बात कर ही रहे थे, जो आपने फ्रंट वाला आर्टिकल देखा ना, जो थंबनेल वाला आर्टिकल है, जहाँ पे मैंने बताया कि इंडिया के एक जहाज़ के ऊपर अटैक किया गया रेड सी के पास में, रेड सी यहीं पर है, यहीं से बाहर निकल के जस्ट पास में अटैक हुआ है। तो यहीं पर ना बाब एल मंडेब जो स्ट्रेट है वो भी न्यूज़ में है। क्यों? क्योंकि यहाँ से जब भी इसराइल का कोई जहाज़ निकल रहा है लगातार अटैक हो रहे हैं। जो यमन के अंदर में हूती रेबल्स हैं वो लगातार ड्रोन से अटैक कर रहे हैं या दूसरी चीज़ों से अटैक कर रहे हैं। इससे जो लड़ाई है, कॉन्फ्लिक्ट है, ये आने वाले समय पर और गंभीर हो सकता है। अमेरिका भी यहाँ पर उतरता चले जा रहा है इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में। क्यों? लगातार यहाँ पे इसराइल के जो जहाज़ हैं उनके ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, इस चक्कर में बाब एल मंडेब न्यूज़ में है। और इकलौती चीज़ जो एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से आपने पता होनी चाहिए और कुछ नहीं, वो है इसका लोकेशन। तो बाब एल मंडेब स्ट्रेट कहाँ पर है दोस्तों? ये है वो स्ट्रेट। अच्छा, पहला क्वेश्चन, सर ये स्ट्रेट होता क्या है? स्ट्रेट का मतलब होता है एक छोटी सी गली जो कि दो बड़े-बड़े समुद्र के हिस्सों को जोड़ रही हो, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये दो बड़ा समुद्र है, रेड सी है, इधर आपको इंडियन ओशन देखने को मिलेगा। इन दोनों समुद्र को जोड़ने का काम कर रहा है ये बाब एल मंडेब स्ट्रेट। इस बाब एल मंडेब स्ट्रेट के पास में कई सारी कंट्रीज़ हैं, चाहे वो सऊदी अरेबिया देखने को मिलेगा या यमन है या एरिट्रिया है या सोमालिया है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी नज़र आ रही है कि भाई इस जहाज़ के ऊपर जहाँ यहाँ से जो जहाज़ निकल रहे हैं इजरायली जहाज़, उनके ऊपर अटैक इसलिए भी हो रहा है क्योंकि जो हूती रेबल्स हैं ये पैलेस्टीनियन सपोर्टर हैं, ठीक है, और इसराइल के खिलाफ में है। और यमन के अंदर में जो हूती रेबल्स हैं दोस्तों, इनका जो एरिया है वो मेन यही वाला एरिया है, जस्ट रेड सी के किनारे। तो यहाँ पर लगातार अटैक्स इस चक्कर में भी इंक्रीज होते हुए नज़र आ रहे हैं। बाब एल मंडेब आपने देखा, यहीं पर गल्फ आता है, गल्फ ऑफ एडन करके, ये भी आपने ध्यान में रखना है। और ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आता है ये गल्फ ऑफ अकाबा है और ये वाला है गल्फ ऑफ स्वेज, और ऊपर यहीं से निकलता है स्वेज कनाल, ठीक है, जो कि ऊपर मेडिटेरेनियन सी को जोड़ता है रेड सी से और बाकी रेड सी को जोड़ता है अरेबियन सी से। क्या ये बाब एल मंडेब स्ट्रेट, ठीक है, ध्यान रखना। तो बाब एल मंडेब स्ट्रेट के बारे में कुछ पूछा जाएगा तो ये चार पांच पॉइंट्स हैं दोस्तों, पता होने चाहिए। ये कहाँ पर है? ये हमारे रेड सी को गल्फ ऑफ एडन और इंडियन ओशन से जोड़ने का काम करता है। ये अरेबिया और अफ्रीका के बीच में लोकेटेड है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैं कहूंगा इसको नोट डाउन कर लो, हाथों हाथ लिख लो, लिख लो इसे हंड्रेड परसेंट। हो सकता है कि डायरेक्टली आपको ये लिख कर दे दिया जाए क्या कि बाब एल मंडेब स्ट्रेट कौन कौन से पर्टिकुलर दो अलग अलग रीजन के बीच में आता है, तो वो अरेबिया और अफ्रीका के बीच में आता है, ठीक है। ऊपर हो गया अरेबिया, नीचे हो गया अफ्रीका, इन दोनों के बीच में आपको ये बाब एल मंडेब स्ट्रेट देखने को मिलेगा। वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसके आसपास कौन कौन से देश के बॉर्डर्स हैं? अरेबियन पेनिनसुला है, जिबूटी है, एरिट्रिया है, ठीक है, अफ्रीकन कोस्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो कुछ यहाँ पर खास ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, एक ही लाइन इंपॉर्टेंट थी, बता दी आपको। नाउ एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है, GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और स्पेशली यहाँ पे हमारे इंस्टीट्यूशन का टॉपिक भी है, वहाँ से भी आप इसको लिंक कर सकते हो। ये टॉपिक कुछ दिनों पहले न्यूज़ में भी था। एक और देश चर्चा में बना हुआ है जिसका नाम है सियरा लियोन। आपको मैंने मैप में बोला था पहले भी कि आप इसको देख लेना। हुआ क्या, इकोवस का एक ग्रुप, इकोवस क्या है दोस्तों? यह है economic community of West African states, इसको बोलते हैं इकोवस। ये पर्टिकुलर ग्रुप है, इनका पूरा एक सम्मेलन होता है। इस पूरे सम्मेलन को, इस मीटिंग को लॉन्च किया गया। लॉन्च इसलिए किया गया ताकि जो सियरा लियोन नाम की कंट्री है दोस्तों, यहाँ पर एक सुरक्षा को तैनात किया जा सके, मिशन तैनात किया जा सके। क्यों? क्योंकि सियरा लियोन के अंदर में कोशिश की जा रही है कू को रखने की, यानी तख्ता पलट करने की, सरकार को हटाने की, डेमोक्रेसी को ख़त्म करने की। लगातार कू का अटेम्प्ट किया गया है, तख्ता पलट का अटेम्प्ट किया गया है। तो इस देश को स्थिर बनाने के लिए, स्टेबलाइज बनाने के लिए एक सिक्योरिटी मिशन को तैनात किया गया है और वो काम किसने किया है? इकोवस ने। कहोगे इकोवस क्या है? ये बेसिकली अफ्रीकन पूरे कंट्रीज़ के लिए एक काम करने वाला बॉडी है।
और इकोवस में ज़्यादातर ये कंट्रीज़ आपको यहाँ पे नज़र आती हैं। सियरा लियोन जस्ट समुद्र के किनारे आपको ये नज़र आएगा, ये रहा सियरा लियोन, ठीक है, जो गिनिया, उसके अलावा लाइबेरिया और ऊपर यहाँ पर गिनिया बिसाऊ, इन सब कंट्रीज़ के साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करता है। तो एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है इकोवस। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, यूनिक चीज़ चर्चा में है और ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। इकोवस को दोस्तों हम लोग सीडियाओ के नाम से भी जानते हैं फ्रेंच में। ये एक रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर कुछ अलग अलग देशों ने मिलकर इस प्रकार के ऑर्गेनाइजेशन को बनाया है और इन देशों की सरकारें साथ में मिलकर काम करती हैं। इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया 1975 में। इसको बनाया था एक ट्रीटी के माध्यम से जिसका नाम है लागोस ट्रीटी। इस पूरे बॉडी का मेन मकसद है कि जो भी अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं इनके बीच में इकोनॉमिक रिलेशंस को मेंटेन करना, कोऑपरेशन बढ़ाना, ये इसका मेन पर्पज़ है। इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो है नाइजीरिया के अंदर में, ठीक है। नाइजर और नाइजीरिया अलग अलग है, तो नीचे आपको नाइजीरिया नजर आएगा। नाइजीरिया के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है अबूजा नाम की जगह पर, ध्यान रखना। चलिए अब इकोवस के अंदर में टोटल कितने मेंबर्स आते हैं? टोटल 15 मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे। वो 15 मेंबर्स कौन-कौन से हैं वो एग्जैक्ट आपको यहाँ पे नजर आएंगे, ठीक है। ये 15 कंट्रीज इकोवस के सदस्य हैं। Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Ivory, the Gambia, Ghana, Guinea, Guinea Bissau, Liberia, Mali, Niger, Nigeria, Sierra Leone, Senegal, Togo, ये सब कंट्रीज हैं। सियरा लियोन भी इसका हिस्सा है। तो सियरा लियोन में तख्ता पलट करने की जब कोशिश की गई तो इसी के बेसिस पर इकोवस एक्टिवेट हुआ। इनका कहना यह हम साथ में मिलकर सियरा लियोन को तख्ता पलट से बचाएंगे। नाउ इकोवस का जो मेन प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है या गोल है वो क्या है? जैसे मैंने बोला, आपस जितने जितने भी ये देश हैं इकोनॉमिक्स को लेकर रिलेशन इनके इंप्रूव करना, ठीक है, आपस में लोगों का जो फ्री मूवमेंट होना, गुड्स एंड सर्विस का फ्री तरीके से ट्रेड हो पाना, है ना, इन सभी देशों के बीच में रिलेशंस को मजबूत करना जो भी इसके मेंबर्स हैं, ये इसका मेन पर्पस है, ठीक है। बाकी अचीवमेंट्स की बात करेंगे तो हुआ क्या, यहाँ पर एक शांति बना के रखी है इकोवस ने लंबे समय से, ठीक है। बीच बीच में कई बार कॉन्फ्लिक्ट हुए, लाइबेरिया सियरा लियोन के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट हो गया था, दोनों इकोवस के मेंबर्स है, दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व कराया, मामले को शांत करवाया। प्लस ये जो पूरा ग्रुप है ये लगातार आतंकवाद को रोकने का काम कर रहा है, मानव की तस्करी को रोकने का काम कर रहा है, यानी कि शांति बनाने के लिए यहाँ पर ये पूरी तरह से काम कर रहा है और ये सारी कंट्रीज आपस में एक दूसरे के साथ में कोलैबोरेट कर रही हैं इकोवस के अंदर में। क्या है इकोवस, ये आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। चलिए अब आते हैं अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ये था कि इन सभी ऑप्शन में से कौन से एक ऑप्शन में दो आइलैंड्स हैं जो कि एक दूसरे के साथ में 10 डिग्री चैनल से सेपरेटेड हैं, तो इसका सही उत्तर है option number A, Andaman and Nicobar. ये दोनों 10 डिग्री चैनल के माध्यम से अलग-अलग हो जाते हैं, अभी आपको मैंने मैप में दिखाया था। नाउ इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। माता रानी जी की जय हो। सभी।